फ्रेंड्स, इस बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक कप दूध, तीन चम्मच ली है पिसी हुई शक्कर। आप इसकी जगह खड़ी शक्कर भी ले सकते हैं। एक छोटा चम्मच लिया है अगर अगर पाउडर। ये वही होता है जिससे हम जेली बनाते हैं। दूध को रखते हैं गर्म होने के लिए। दूध को लगातार चलाते रहेंगे। दूध में उबाल आ चुकी है तो अब मैं लो फ्लेम पर एक मिनट तक दूध को और उबाल लूँगी। एक मिनट के बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। मैंने यहाँ पर एक छोटी सी प्लेट ली है इस तरह की और इसमें साइड में एक नैपकिन लगा दिया है। ग्लास आप अपनी पसंद के अनुसार छोटा या बड़ा ले सकते हैं। ग्लास को इस तरह से नैपकिन से टिकाकर टेढ़ा रख देंगे। आप कटोरी के अंदर भी ग्लास को इस तरह से टेढ़ा रख सकते हैं। दूध यहाँ पर थोड़ा हल्का सा ठंडा हुआ है, हमें इसे पूरा ठंडा नहीं करना है, नहीं तो ये यहीं पर जम जाएगा। दूध को ग्लास में डाल लेते हैं। दस मिनट तक ग्लास को ऐसे ही रहने देंगे। दस मिनट हो चुके हैं। अब मैं इन दोनों ग्लास को पंद्रह मिनट के लिए फ्रिज में रख दूँगी ताकि ये ठंडे हो जाए। एक बड़े आम का छिलका निकाल कर मैंने उसे इस तरह से छोटे टुकड़ों में काट लिया है और अब हम इसे पीस लेते हैं। इसमें पानी बिल्कुल नहीं डाल रही हूँ। आम को पीस लिया है तो इसे मैं इस बर्तन में निकाल लेती हूँ। एक चौथाई कप डाल रही हूँ पिसी हुई शक्कर। अगर आम ज़्यादा खट्टा है तो शक्कर ज़्यादा डाल सकते हैं। अगर आपको आम को पीसने में परेशानी हो रही हो तो आप इसमें एक दो चम्मच पानी डाल सकते हैं। अगर चटनी वाले छोटे जार में आम को पीसते हैं तो बिना पानी के भी ये बहुत अच्छे से पीसा जा सकता है। एक छोटा चम्मच डाल रही हूँ अगर अगर पाउडर। इसे हाई फ्लेम पर पकने के लिए रखते हैं और इस समय मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। शक्कर यहाँ पर पूरी तरह से घुल चुकी है तो इस समय आप इसे टेस्ट कर सकते हैं। अगर आपको खट्टा लग रहा है तो अभी ही शक्कर बढ़ा दीजिए। आम को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो इसका कलर चेंज हो जाएगा। बस इस तरह से बबल्स आने लगे हैं तो हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। इसे पकाने में मुझे डेढ़ मिनट का समय लगा है और अब हम इसे थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं।
ये दोनों ही ग्लास का दूध हमारा सेट हो चुका है। अभी मैं इसके अंदर डाल रही हूँ थोड़ा सा ऑरेंज कलर का फूड कलर। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो ना डालें। ये 50 परसेंट ठंडा हो चुका है। तो अब मैं इसे ग्लास में डाल लेती हूँ। अभी इसे 15 से 20 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं, तभी हमारी जेली सेट हो जाएगी। फिर हम इसे 15 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। 30 मिनट के लिए मैंने इसे फ्रिज में रखा था और अब ये बिल्कुल ठंडा है। मैं इसके ऊपर से डाल रही हूँ कटा हुआ आम। आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए और भी इस तरह की रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।